हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होप है गाइस आप सब ठीक होंगे। तो गाइस आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह आप instant pan card को online apply कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल free में। गाइस अगर आपको अर्जेंट pan card की जरूरत है तो आप instant pan card apply कर सकते हैं। ये pan card जो है बिल्कुल वैलिड pan card की तरह ही इसे ट्रीट किया जाता है। तो आज इस video में पूरा लाइव प्रोसेस जो है स्टेप बाय स्टेप करके देखने वाले हैं कि किस तरह आप सिर्फ पांच मिनट में instant pan card के लिए अप्लाई कर पाएंगे और उसे जो है आप download भी कर सकते हैं। तो जल्दी से गाइस इस कमाल की video को स्टार्ट कर देते हैं। इससे पहले अगर अभी तक video को लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि गाइस आपको इस चैनल पे टैक्स से रिलेटेड वीडियोस हमेशा देखने के लिए मिलती रहेगी। तो यहाँ से करते हैं गाइस इस कमाल की video को स्टार्ट।
तो सबसे पहले गाइस आपको जो है income tax dot G O V dot in ये वाली वेबसाइट ओपन कर लेनी है। इस वेबसाइट का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगी। जैसे आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो यहाँ देखिए आपको इंस्टेंट ई पैन की ऑप्शन मिल रही है। आपने जस्ट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे गाइज आप इंस्टेंट ई पैन वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको एक, एक पेज ओपन हो गया है जहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिल रही है, गेट न्यू ई पैन और check status and download PAN की। तो आपको जस्ट क्या करना है, यहाँ पे आपको गेट न्यू ई पैन इस वाली ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप गेट न्यू ई पैन वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो है यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है बारह डिजिट का। उसके बाद जस्ट इस चेक बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले जो है ये प्रोसेस मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। आधार कार्ड नंबर और चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद जस्ट आपको कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको जो है सबसे पहले रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी ओटीपी के लिए, जो आपके Mobile नंबर पे आएगा, जो भी आपके आधार कार्ड से Mobile नंबर रजिस्टर्ड है। इस चेक बॉक्स पे आप यानी यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे आपने कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। बस इतना करते ही आपके रजिस्टर Mobile नंबर पर जो कि आपके आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी जो है आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो फटाफट जो है हम इस प्रोसेस को कर लेते हैं। ओटीपी को फिल करने के बाद जस्ट आपको जो है यहाँ पे नीचे चेक बॉक्स इस वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, इस चेक बॉक्स पे। उसके बाद जस्ट आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद गाइस यहाँ पे देखिए आपको जो है आपकी आधार कार्ड की सारी डिटेल्स जो है आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। यहाँ पे देखिए आपको जो है आपका सारा जो आधार कार्ड पे नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है और Mobile नंबर जो आपका रजिस्टर्ड है उसके लास्ट के डिजिट जो है आपको यहाँ पे शो हो रहे हैं। यहाँ पे देखिए आपको जो है ईमेल आईडी शो हो रही है। अगर आपके आधार कार्ड के साथ कोई भी ईमेल आईडी लिंक नहीं है तो यहाँ पे जो है आप अपनी ईमेल आईडी को भी जो है यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। तो यहाँ पे नोट लिंक्ड आ रहा है, तो हम जस्ट लिंक ईमेल आईडी वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करने के बाद जस्ट यहाँ पे जो है आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है, जो भी ईमेल आईडी आप यहाँ पे लिंक करना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं फटाफट से जो है अपनी ईमेल आईडी डाल लेती हूँ। उसके बाद जस्ट यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो सी ईमेल आईडी आपने डाली है उस पर जो है आपको एक ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी जो है आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो यहाँ पे ओटीपी फिल करने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे नीचे जो सबमिट का बटन दिखाई दे रहा है उस ऑप्शन पे जो है सबमिट वाले बटन पे जो है आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए गाइस, जैसे मैंने सबमिट वाले बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे जो है मेरी वैलिडेटेड लिखा आ रहा है। तो ईमेल आईडी जो है यहाँ पे मेरी वेरीफाई हो चुकी है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे नीचे इस चेक बॉक्स पे आपने क्लिक कर देना है, उसकी टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट कर लेनी है और यहाँ पे कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो देखिए गाइस, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है मेरा ई pan card जो है सबमिट हो गई है, उसकी रिक्वेस्ट जो है सक्सेसफुली सबमिट हो गई है। मुझे जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर भी जो है यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है, इसे जो है आप कॉपी करके कहीं भी रख लीजिएगा। इसके बाद गाइज अगर जो है आप अपना instant e pan card download करना चाहते हैं तो डाउनलोड किस तरह करना है वो भी जो है मैं आपको बता देती हूँ। इसके लिए आपको दोबारा से होम पेज पे चले जाना है। होम पेज पे जाने के बाद जो है अगेन जो है आपको यहाँ पे नीचे जो है इंस्टेंट पैन ई पैन वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन मिल जाएगी check status and download e PAN card की। तो आपको जस्ट यहाँ पे चेक स्टेटस ई इस वाली जो है ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है। तो आधार कार्ड नंबर डालने के बाद जस्ट कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे ही आप देखिए कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके जो है आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, उस पर एक ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी जो है आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो फटाफट से जो है हम ओटीपी फिल कर लेते हैं। ओटीपी को फिल करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पे कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा जो है pan card यहाँ पे आपको व्यू ई पैन की ऑप्शन भी दिखाई दे रही है और डाउनलोड ई पैन की ऑप्शन भी दिखाई दे रही है। तो यहाँ से जो है आप अपना pan card को देख भी सकते हैं और इसे जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हम जो है डाउनलोड ई पैन वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही गाइज आप यहाँ पे देखिए डाउनलोड ई पैन वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका pan card जो है डाउनलोड हो जाएगा। तो इसे जो है मैं यहाँ पे आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे मैंने जो है अपना जो है pan card जो डाउनलोड किया था उसे जो है ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद जो है आपको देखिए इस फॉर्मेट में जो है pan card देखने के लिए मिलेगा। ये pan card बिल्कुल वैलिड pan card की तरह जो है इसे ट्रीट किया जाएगा। इसे जो है आप कहीं भी यूज़ करना चाहते हैं, आपको अर्जेंट ज़रूरत है तो जो है इसे आप जो है इंस्टेंट जो है इस pan card को बना सकते हैं और वो भी बिल्कुल free में। तो आज की इस video में पूरा live process step by step मैंने जो है आपको यहाँ पे बता दिया है कि किस तरह आप online बिल्कुल free में इंस्टेंट ई pan card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो गाइज अगर आपने ये वीडियो बिल्कुल एंड तक देखी है तो आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा कि किस तरह आप instant pan card के लिए online अप्लाई कर सकते हैं। तो होप है गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए, इसे दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि गाइज आप लोगों के एक ही लाइक से मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। आज की इस video में बस इतना ही। Bye bye.